आयुश्मान खुराना की नई मूवी एन एक्शन हीरो सिनमा घरों में तरशकों को लुभाने में पूरी तर नाकाम्याब सावित हुई है फिल्म को पहले दिन से ही बेहद कम आडियन्स बिली है नतीजतन एन एक्शन हीरो की कमाई भी बेहद निराशा जनक है फिल्म को रिलीज हुए केवल पाँच दिन हो चुके हैं और एन एक्शन हीरो बॉक्स ओफिस पर दस करोड का आकड़ा भी पार नहीं कर पा रही है चले जानते हैं आयुश्मान खुराने के एक्शन फिल्म ने पाँचवे दिन तक कितनी कमाई की है अनिरुद अयर के डारेक्शन में बनी यान एक्शन हीरो बुरी तरह फ्लाप हो चुकी है कमाई की बात करें तो फिल्म ने ओपनिंग डे यानि फ्राइडे को सिर्फ और सिर्फ एक दशमलव तीन एक करोड का बजनस किया है दूसरे दिन शनिवार को फिल्म ने महज दो दशमलव एक छे करोड रुपे कमाई है वही रविवार को तीसरे दिन फिल्म ने लगभग दो दशमलव पाँच दो करोड की कमाई की एन एक्शन हीरो ने सोमवार को चोटे दिन बॉक्स आफिस पर महज 80 लाख रुपे की कमाई की है वही मंगलवार की कमाई के आंकडे भी सामने आ चुके है अरली ट्रेंड्स के मताबिक एन एक्शन हीरो ने पांच विदिन लगभग 35 से 40 लाख का कलेक्शन किया है एन एक्शन हीरो में आयुश्मान खुराना और जयदीप एहलावत जैसे शांदार कलाकार है वही फिल्म को क्रिटिक्स और ट्विटर रिवियो में भी सराहा गया बावजूद इसके फिल्म दर्शकों को सिनमा घरों तक खीच करके लाने में नाकामियाब साबित हो रही है ऐसे में साल 2022 में आयुश्मान खुराने की रिलीज हुई फिल्म अनेक और डॉक्टर जी के बाद एन एक्शन हीरो भी फ्लॉक फिल्मों की लिस्ट में शामिल हो गई है निल्स डिस्क जन्हे टाइम्स